Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BHU 2018 MSC chemistry entrance का पेपर सॉल्यूशन का अपना पार्ट टू। लास्ट के वीडियोस में जो है हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक जो है सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दिया था। आज हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से स्टार्ट करेंगे। तो बिना देर के अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर के आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन जो है आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है। According to Arrhenius theory, according to the Arrhenius theory, the limiting value of the specific reaction rate, okay, when the temperature increases as, यानी हमें यहाँ पे ये पूछा गया है कि आर्हेनियस जो इक्वेशन होता है हमारा, क्या होता है हमारा, K is equal to A E to the power minus E A by R T, okay. And यहाँ पे ये पूछा गया कि जब टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो के जो है किसके इक्वल्स होगा, हमें ये पूछा गया है। तो चलिए इसके सॉल्यूशंस को हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि K A is equal to A E to the power minus E A by R T and okay, जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे, ओके, टेम्परेचर को आप इंक्रीज कर रहे हैं एंड आप सर्टेन मान लेते हैं कि टेम्परेचर को आप इन्फिनिटी तक ले गए, यानी अगर यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे यानी टेम्परेचर को आप इन्फिनिटी तक ले गए हैं तो यहाँ पे जो E A by R T की जो वैल्यू होगी, E A by R T की जो वैल्यू होगी वो आपकी जीरो की इक्वल हो जाएगी। क्यों, चलिए बताता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर अगर आप इन्फिनिटी तक ले जाएंगे यानी E A by R T दिया हुआ है, ओके, इसे आप क्या लिखेंगे, E A by R into infinity, and आपको पता है वन बाय इन्फिनिटी जो होता है, one by infinity equal zero होता है, यानी ये ओल्ड टर्म हो जाएगी आपकी जीरो, यानी E A by R T की वैल्यू जो हो, हो जाएगी आपकी जीरो। मैं फिर से समझाता हूँ कि टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे एंड टेम्परेचर इन्फिनिटी में जब हम ले जाएंगे तो E A by R T की वैल्यू जीरो हो जाएगी, because one by infinity is equal to होता है हमारा जीरो, ओके। इसीलिए जब E A by R T की वैल्यू हमारी हो जाएगी इस केस के लिए जीरो, तो इसी केस में जो है हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि ये जो, ये जो वैल्यू है ये भी हमारी e to the power zero की इक्वल आ जाएगी एंड आपको पता है कि e to the power zero is equal to हमारा होता है one, okay, and e to the power zero is equal to one होता है, यानी ये पूरी टर्म हो जाएगी वन के equal and K is equal to हमारी ए के इक्वल्स आ जाएगी, यानी जो हमारी रेट ऑफ जो रिएक्शन होगी वो किसके बराबर हो जाएगी, वो ए के इक्वल्स हो जाएगी, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ओके। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को देखिए, the thermodynamic conditions for osmotic equilibrium is, यानी हमें यह पूछा गया है कि थर्मोडायनेमिक कंडीशन क्या है ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम की। तो मैं आपको यहाँ पे डायरेक्टली बता दूं, थर्मोडायनेमिक कंडीशन होती है आपकी pi V bar is equal to minus R T L N X one. ये एक्स वन जो होता है आपका ये मोल फ्रैक्शन होता है, ओके, एंड ये जो we one है, ओके, या वी एल बोले आप इस तरीके से we one, okay, ये होगा आपका incompressible molar mass of solvent होता है, ओके। तो इस चीज़ को आप यहाँ पे याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, डुहेम मार्गुलिस इक्वेशन ये क्या शो करता है, हमें ये पूछा गया है। तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि Gibbs Duhem Margulis equation can be applied for, okay, can be applied for both ideal and non-ideal mixtures. It gives relation between chemical potential of all species present in mixture in in same phase. यानी इन चीज़ों के बारे में देता है, ये ideal and non ideal mixture के बोथ की चीज़ों के बारे में हमें ये बताता है। ओके, अप्लाइड होता है एंड ये chemical potential and species present in the same phase के बारे में बताता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option number D, applies, applied, applies for both ideal and non ideal liquid mixtures. Okay, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इस केस के लिए हमारा डी हो जाएगा इस केस का आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं अपने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, the Bethe equation reduces to Langmuir isotherm when. देखिए ये जो मैंने बेट आइसोथर्म आपको जो है मैंने अपने एडजॉर्प्शंस के इन वन शॉट के लेक्चर में आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है, प्लीज़ आप उसे विजिट करके जरूर देख लेना। तो वहाँ पे मैंने आपको बेट इक्वेशन के बारे में बताया था। तो ये जो आपको दिया हुआ है ये आपका है बेट इक्वेशन, ये है आपका बेट इक्वेशन है, बेट आइसोथर्म का इक्वेशन। एंड हमें ये पूछा गया है कि बेट आइसोथर्म के लिए कौन सा कंडीशन इनमें से अप्लाई होगा कि वो लैंगमुर आइसोथर्म की तरह बिहेव करने लगेगा। तो मैं आपको डायरेक्टली बता दूं, जब आप P star more than more than P करेंगे तो उस केस के लिए क्या हो जाएगा, P star more than more than P हो जाएगा। तो इस केस के लिए क्या हो जाएगा कि जो पी स्टार माइनस पी यानी ये जो वैल्यू होगी आपकी, ये जो वैल्यू होगी वो वैल्यू जो है आपकी पी स्टार की इक्वल हो जाएगी, because P star बहुत ज़्यादा होगा पी से। ओके, तो ये आपकी पी स्टार की इक्वल हो जाएगी एंड ये जो इक्वेशन ये पी आपका यहाँ से हट जाएगा तो ये पी स्टार ये पी स्टार कैंसिल हो जाएगा, यानी आपकी जो इक्वेशन आएगी P by V total is equal to one by V mono plus one by V mono into C, इस तरीके से आ जाएगा, पी बाई वी मोनो आ जाएगा। ओके आपका, तो यहाँ पे जो आप रिड्यूस करेंगे इस इक्वेशन को तो ये आपका कंडीशन वन के अकॉर्डिंग जो है आपका ये लैंगमुर आइसोथर्म्स के अकॉर्डिंग जो है ये आपका रिड्यूस हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट इक्वेशन हमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या दिया हुआ है question, how many atoms are there in a unit cell for the diamond lattice. तो ये भी मैंने आपको सॉलिड स्टेट में पढ़ाया था कि डायमंड के लिए जो यूनिट सेल में होता है वो होता है आपका एट। ओके, ये होता है आपका एट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, at zero kelvin the molar absolute entropy C O molecules in a perfect crystal is. Okay, हमें ये पूछा गया है। देखिए सी ओ जो होता है उसे आप किस तरीके से अरेंज कर सकते हैं, दो तरीके से अरेंज कर सकते हैं, यानी एक बार आप इस तरीके से या तो अरेंज कर सकते हैं या फिर आप इस तरीके से सी ओ को अरेंज कर सकते हैं। यानी आप यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी आपको यहाँ पे मिलती है, यानी ओमेगा की जो वैल्यू आपकी यहाँ पे होगी वो आपकी दो हो जाएगी। एंड यहाँ पे हमें पूछा गया एब्सोल्यूट एंट्रोपी, यानी ये हमारा थर्मोडायनेमिक्स से थर्ड लो से बनेगा एंड उसमें क्या है, delta S is equal to minus R L N minus K L N W होता है, बट उसमें रिड्यूस करके यहाँ डायरेक्टली कर रहा हूँ आपका माइनस के एल एन डब्ल्यू होता है। एंड ओमेगा की वैल्यू हमें यहाँ पे फाइंड कर ली, वो जो कि हमारा है टू ओमेगा की वैल्यू एंड are की वैल्यू होगी हमारी eight point three one and L N के साथ में हम इसे पुट कर देंगे, तो ये हमारी इक्वेशन होगी। एंड इस वैल्यू को देखिए हमने यहाँ पे पुट किया delta S equal to R L N two, okay, and R की value eight point three one, L N two की value zero point three zero one into two point three zero three, okay. तो इसे जब सॉल्व कर लेंगे तो ये वैल्यू आएगी आपकी फाइव पॉइंट सेवन सिक्स के इक्वल आ जाएगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, a chemical reaction is known to be zero order with K is equal to, यानी हमें रेट कांस्टेंट दिया हुआ है five into ten to the power minus eight, okay. How long does it takes for the concentration, concentration of the reaction to decrease from four into ten to the minus four to two into ten to the power minus four, यानी हमें यहाँ पे इनिशियल कंसंट्रेशन दी हुई है, यानी ए नोट हमारा इनिशियल कंसंट्रेशन होता है, उसकी value four into ten to the power minus four दिया हुआ है। एंड यहाँ पे आफ्टर सम टाइम जो है वो हमें two into ten to the power minus four दिया हुआ है। एंड हमें यही यहाँ पे फाइंड करना है कि कितने टाइम के बाद में जो है फोर से टू के इक्वल्स हो जाएगा। तो आप सभी को पता है कि जीरो ऑर्डर के लिए जो इक्वेशन होता है A is equal to A naught minus K T होता है। एंड ए की वैल्यू हमें दी हुई है कितनी फाइनल यहाँ पे, यानी कुछ टाइम के बाद में कितनी दी हुई है two into ten to the power minus four is equal to initial कितना दिया हुआ है हमें four into ten to the power minus four and यहाँ पे आपको माइनस दिया हुआ है के इंटू टी, तो रेट कॉन्स्टेंट हमें दिया हुआ five into ten to the power minus eight into हमें कितना टाइम यहाँ पे फाइंड करना है। एंड यहाँ पे आप टाइम फाइंड करेंगे तो आपका आएगा four into ten to the power three second, ये टी नहीं होगा ये सेकेंड होगा, ओके। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर इस केस के लिए ए, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, if integration, uh, cut off integration is a normalized trial functions for the state of a system with Hamiltonian H and true ground state energy E naught and excited state energies यहाँ पे दिया हुआ है, ओके। एंड पूछा गया है the integral of this is क्या होगा। तो देखिए ये आपका वेरिएशन प्रिंसिपल से आएगा एंड आप सबको पता है कि वेरिएशन प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो एवरेज एनर्जी होती है always more than equal to ground state energy होती है। यानी कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि मान लीजिए आपके पास पाँच छः एनर्जी स्टेट इस तरीके से दी हुई है, यानी ये ई नोट हो गई, ये ई वन हो गई, ये ई टू हो गई एंड ये आपकी हो गई ई थ्री। एंड इस केस के लिए जो आपकी एवरेज एनर्जी होगी, यानी इन दोनों की, इन चारों एनर्जी लेवल के मिडल वाला जो होगा आपका कुछ इस तरीके से आएगा, यहाँ पे आएगा, ओके। एंड ये जो एनर्जी लेवल होगी ये ऑलवेज मोर देन होगी इस ग्राउंड स्टेट के एनर्जी लेवल से, या फिर कभी हो सकता है कि ये इसके इक्वल्स हो जाए बट इससे कभी भी लोअर पे ये एवरेज एनर्जी कभी भी नहीं आएगी। तो यही चीज़ हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया था, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इस केस के लिए सी। एंड यही हमारा यहाँ पे वेरिएशन प्रिंसिपल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर थर्टी, Which one of the following function is quantum mechanically not acceptable, कौन सा फंक्शन यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली बता दूँ, अगर आप चारों यहाँ पे इक्वेशंस देखेंगे एंड यहाँ पे जहाँ पे आयोटा यूज किया गया है, मैं आपको डायरेक्टली बता दूँ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है क्या दिया हुआ है, to determine the stiffness of the bond of a diatomic molecule in the excited state one should analyse the molecule. देखिए हमें यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि stiffness of bond, stiffness of bond जो है हम किस तरीके से फाइंड करते हैं। एंड आप सभी को पता है कि स्टिफनेस यानी बॉन्ड की स्ट्रेंथ के बारे में पूछा जा रहा है एंड स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड जो है मेनली आप फाइंड करते हैं वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम के थ्रू। ओके, तो वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, which one of the following derivatives, अ, यहाँ पे पूछा गया है इक्वल्स वॉल्यूम, यानी यहाँ में हमें चारों जो वैल्यू दी हुई है इनमें से किसे हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो हमारी ये इक्वल टू वॉल्यूम के इक्वल आएगी। तो मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली बता दूँ कि ये जो वॉल्यूम इक्वल्स में हमारी आनी है तो यहाँ पे आपका एक ही तरीके से आ सकता है, वो है आपका D G by D P, D G by D P, okay, D G by D P at constant T is equal to आपका आ जाएगा भी, यानी आपका क्या इक्वेशन आएगा। देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा ये मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर 4 से, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा करेक्ट आंसर। एंड ये आपका मैक्सवेल इक्वेशन से आपका ये डिराइव होता है, तो आप इसे ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमें क्या दिया हुआ है, if the activation energy of the reaction इतना दिया हुआ है, कितना 167 दिया हुआ है, and delta E for the reaction is minus eight point two kilo joule दिया हुआ है। Okay, what is the activation energy for the decomposition of H I के लिए पूछा गया है। तो यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, जो आपको 167 दिया हुआ है उससे जो आपको इसे माइनस कर देना है, यानी 167 माइनस माइनस एट पॉइंट टू, एंड जब इसे सॉल्व कर लेंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी 175.2 किलो जूल, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Next question क्या दिया हुआ है, the Maxwell distribution for an individual component of a molecule molecular velocity is depend on the individual components mu as, कैसे डिपेंड करता है हमें ये पूछा गया है। आप सभी ने गैसियस स्टेट में मैक्सवेल इक्वेशन पढ़ा होगा, मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा होगा, उसमें आपने F mu is equal to क्या होता है आपका four pi mu square into M by two, four pi mu square into M by two pi K B into T whole to the power three by two E to the power minus M mu square by two R T, हमारा ये इक्वेशन होता है। एंड इस केस में अगर आप इक्वेशन देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे, हम यहाँ पे ये पूछा गया कि एफ यू किस तरीके से यहाँ पे कनेक्टेड है। तो देखिए एफ यू जो है यहाँ पे directly proportional to mu square है एंड डायरेक्टली यहाँ पे proportional to E to the power minus mu square के इक्वल है, यानी किस पे, किस पे डिपेंड कर रहा है, mu square and E to the power minus mu square both पे डिपेंड हो रहा है। यानी आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, In which uh, one of the following cases the maximum uh, value of x is maximum किस में हमारी होगी? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है, ओके ऑप्शन नंबर ए जो है ये M G S O four dot X S two O, इसमें अगर आप ये जो करेक्ट फॉर्मूला होता है इसका M G S O four seven S two O होता है एंड इसे हम बोलते हैं व्हाइट विट्रियल। इसी तरीके से ब्लू विट्रियल आता है। ओके, ये सभी चीज़ों के आप फॉर्मूला देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो मैक्सिमम जो वैल्यू आती है एक्स की वो सेवन आती है एंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको option number one. Next question क्या दिया हुआ है, K O two is used in submarines, submarines because, देखिए के ओ टू सबमरीन्स में इसीलिए यूज़ किया जाता है because ये जो होता है सबमरीन्स में जो सी ओ टू होता है उसे एब्जॉर्ब करके जो वो रिलीज करता है ऑक्सीजन। कैसे, इस इक्वेशन को आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर four molecules of K O two react, react कर रहा है two molecules of C O two के साथ में, तो ये K two C O three plus three molecules of oxygen produce कर देता है, यानी two molecules of carbon dioxide को लेकर के ये ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देता है सबमरीन्स के केसेस में। ओके, तो इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, group thirteen metals gallium and indium forms compounds of general formula M two C L four, which one of the following statement is incorrect. कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है? तो अगर मैं इन कॉम्प्लेक्सेस की बात करूँ जो कि M two C L four complex है, इसमें जो गैलियम की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो प्लस थ्री होती है एंड इंडियम की प्लस, ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लस वन। यानी अगर यहाँ पे हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो both plus one and plus three में एग्जिस्ट करते हैं। बट अगर यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी देखेंगे, this compounds have M in plus two state, ये तो बिल्कुल गलत ऑप्शन है because यहाँ पे कोई सा metal plus two oxidation state में प्रेजेंट होता ही नहीं है, इसीलिए इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Next question है कि हमें क्या दिया हुआ है, when sodium metal is added in liquid ammonia a blue colour is obtained, the blue colour is due to, देखिए वो जो ब्लू कलर होता है ड्यू टू सॉल्वेटेड इलेक्ट्रॉन्स के कारण होता है वो ब्लू कलर, इसे आप या, याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, which one of the following compounds consist PP linkage, किसमें जो हमारा पीपी लिंकेज प्रेजेंट है, तो इसका भी मैंने आपको ट्रिक बनाया हुआ है, oxo acids of phosphorus, oxo acids of sulphur के केसेस के लिए भी मैंने बनाया रखा है ऑलरेडी। ओके, तो आप उसे विजिट करें जरूर देखना। ओके, एंड वो, वो जो प्लेलिस्ट है आपका इनऑर्गेनिक के रैंक बूस्टर सीरीज में मे बी वो आपकी होगी, आप उसे देख लेंगे। देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वो हो जाएगा आपका हाइपोफॉस्फोरिक एसिड हो जाएगा। एंड इसका फॉर्मूला होता है H four P two O six and structure बनाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे पीपी लिंकेज प्रेजेंट होता है, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही, मिलते हैं इसी तरीके के नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।